पिंक मूवी को लेकर सारे लोग बहुत एक्साइटेड हैं क्यूंकि इसमें हम सबके फेवरेट मेगा स्टार अमिता बच्चन दिखेंगे एक लॉयर की भूमिका में अभी तक इस फिल्म की बहुत सारी स्क्रीनिंग हो चुकी है जिसमें सारे बड़े सितारों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया है और अमित जी की जमकर तारीव भी की है अरे करे भी क्यों न वो हैं ही तारीव के काबिल इसे के साथ इसमें की तीनों लीडिंग लेडिस की भी बहुत तारीफ हुई है जिसमें से एक है टापसी पन्नू जो पहले भी बॉलिवोर्ड और साउथ के फिल्मों में काम कर चुकी है 12 सेप्टेंबर को मुंबई में हुई इस फिल्म के स्क्रीनिंग के बाद एक इंटर्वियू में पन्नू ने कहा अमिर जी के साथ काम करना एक बहुत ही अच्छा एक्स्पीरिंस था और वो अब इस फिल्म को लेकर बिल्कुल भी नवस नहीं है क्योंकि लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है इस स्क्रीनिंग में पूजा भट, सोफी चौधरी, डीनू मोर्या, कृती सेनन, जुही चावला और अरबास खान जैसे बहुत सारे सितारों ने हिस्सा लिया अरबास खान ने कहा कि वो बहुत खुश है सारे अक्टर्स की परफॉंस देखके और कृती सेनन ने कहा कि वो भी डेली से बिलॉंग करती है और जिस प्रॉबलम पर ये फिल्म बनाई गई है, वो डेली में लड़कियों को फेस करनी पड़ती है इसलिए वो इस कहानी से पूरी तरह रिलेट कर पा रही है देखते हैं शुजीत सरकार की ये फिल्म दर्शकों को कितनी पसंद आती है प्लीज कीप वाचिंग और शेरिंग आज चैनल और प्लीज दू सब्सक्राइब इस प्रीती राव प्रॉम नजिस निउस